कल मंगलवार की रात को चंद्र ग्रहण का असर पृथ्वी पर कई जगहों पर देखने को मिला है। भारत के साथ साथ कई देशों में साल का ये आखिरी चंद्र ग्रहण देखने को मिला। कुछ अनुभवी ज्योतिषियों के अनुसार इस साल चंद्र ग्रहण पर एक साल के बाद कुछ विशेष योग बने। 12 जुलाई 1870 को भी गुरु पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण लगा था। तब उस समय चंद्रमा शनि और केतु के साथ धनु राशि में स्थित था, जबकि सूर्य राहु के साथ मिथुन राशि में था। मंगलवार देर रात करीब एक बजकर इकतीस मिनट पर चंद्र ग्रहण लगा, जो कि सुबह चार बजकर उनतीस मिनट तक रहा। इस बार भी चंद्रमा धनु राशि में स्थित था। साल के आखिरी चंद्र ग्रहण के लगने से पहले ही कोलकाता के एमपी बिरला तारामंडल के शोध एवं अकेडमिक के निरीक्षक देवी प्रसाद दुआरी ने पीटीआई से ग्रहण को लेकर कुछ बातें कही थी, जिसमें उन्होंने बताया था कि इस आंशिक चंद्र ग्रहण का सबसे स्पष्ट रूप सुबह तीन बजे नजर आएगा, जब चंद्रमा का ज़्यादातर हिस्सा ढक चुका होगा। चंद्र ग्रहण के बाद देवी प्रसाद की कही गई बात सही भी निकली। देवी प्रसाद ने कहा था कि आकाशीय गतिविधियों में दिलचस्पी रखने वालों का यह अवसर खास रहेगा, क्योंकि अब 2021 तक ऐसा स्पष्ट रूप से दिखने वाला कोई चंद्र ग्रहण नहीं लगेगा। चंद्रमा पर मंगलवार रात एक बजकर तीस मिनट से बुधवार सुबह चार बजकर उनतीस मिनट तक आंशिक ग्रहण लगा रहा। मंगलवार की रात चंद्रमा का केवल एक ही हिस्सा धरती की छाया से गुजरा, जबकि बुधवार सुबह तीन बजकर एक मिनट पर चंद्रमा का पैंसठ प्रतिशत व्यास धरती की छाया के तहत रहा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.